हाय गाइस, स्वागत है आपका अपना channel all subject with Anshu. और यहाँ पर आज हम आपको क्लास टेन का दसवां सवाल बताने जा रहे हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है, ऋतु धारा के अनुकूल दो घंटे में 20 किलोमीटर तैर सकती है और धारा के प्रतिकूल दो घंटे में चार किलोमीटर तैर सकती है। ये अनुकूल क्या है और ये प्रतिकूल क्या है, तो इसके बारे में हम अभी आपको आगे बताएँगे। तो यहाँ पर लिखा हुआ है, उसकी स्थिर जल में तैरने की चाल तथा धारा की चाल ज्ञात कीजिए। यहाँ पर बताया गया, अगर वो धारा के अनुकूल चलती है तो दो घंटे में 20 किलोमीटर तैर सकती है, यानी दो घंटे में, और अगर वही धारा के प्रतिकूल चले तो दो घंटे में चार किलोमीटर तैर सकती है। तो इसके लिए सबसे पहले आपको जान लेना होगा कि अनुकूल क्या है और प्रतिकूल क्या है। आइए देखते हैं अनुकूल क्या है और प्रतिकूल क्या है। देखिए यहाँ पर मान लिया ये आपका नदी हो गया और यहाँ पर ये पानी भरा हुआ है, ऐसे ऐसे ये पानी भरा हुआ है। अनुकूल होता है, ये मान लिया आपका पानी है और इस तरफ पानी आपका बह रहा हो और आपको तैरना है इसी तरफ, यानी जिस तरफ पानी बह रहा हो उसी तरफ यदि आप भी तैरते हैं तैरते हैं तो उसे कहते हैं अनुकूल। और जैसे कि मान लिया इधर पानी बह रहा हो और आप इधर को तैर रहे हैं, आप तैरकर इधर से आ रहे हैं और पानी इधर को बह रहा है, यानी कि आप पानी के विपरीत दिशा में तैर रहे हैं, तो उसको कहते हैं प्रतिकूल। तो आई होप आप अनुकूल और प्रतिकूल समझ गए होंगे। आइए अब सवाल लगाते हैं कि सवालों को कैसे लगाते हैं, आइए देखते हैं। अब देखिए सबसे पहले हम उसी को मानेंगे जिसका हमसे प्रश्न किया हो, जिसके यहाँ पर इसका प्रश्न है कि उसकी स्थिर जल में तैरने की चाल तथा धारा की चाल क्या होगी। तो यहाँ पर सबसे पहले हम लिखेंगे कि उसकी मतलब ऋतु, ऋतु की स्थिर जल में तैरने की चाल बराबर यक्स और धारा की चाल बराबर मान लेंगे हम वाई। तो यहाँ पर सबसे पहले हम लिख देंगे माना ऋतु की स्थिर जल में तैरने की चाल, तैरने की चाल बराबर यक्स मान लेंगे। और उसके बाद यहाँ पर हम लिख देंगे धारा की चाल बराबर, धारा की चाल हम यहाँ पर वाई मान लेंगे। अब इसके बाद क्या करना है, अब यहाँ पर आपको लिखना है, अब यहाँ पर आपको लिखना है ऋतु की अनुकूल चाल, ऋतु की अनुकूल चाल। और अब देखिए आप, चाल बराबर क्या होता है? दूरी बटा समय। चाल बराबर होता है दूरी बटा समय। तो यहाँ पर दूरी कितना दिया हुआ है? 20 किलोमीटर। तो यहाँ पर हम लिख देंगे 20 और उसके बाद दूरी बटा समय। अब समय कितना यहाँ पर दिया हुआ है? दो घंटे। तो यहाँ पर हम लिख देंगे दो और इसको हम काट देंगे तो यहाँ पर कितना आ जाएगा? दस। तो यहाँ पर चाल कितना हो जाएगा? दस किलोमीटर प्रति घंटा। दस किलोमीटर प्रति घंटा। अब इसके बाद यहाँ पर हम लिख देंगे प्रतिकूल चाल। अब इसी तरह हम निकालेंगे प्रतिकूल चाल। तो प्रतिकूल चाल बराबर यहाँ पर प्रतिकूल के लिए क्या दिया हुआ है? दो घंटे समय दिया हुआ है और चार किलोमीटर दूरी दिया हुआ है। तो यहाँ पर हम लिख देंगे चार बटा दो घंटे। तो यहाँ पर इसको भी हम क्या कर देंगे? काट देंगे। तो यहाँ पर कितना हो जाएगा? दो। तो यहाँ पर आ जाएगा दो किलोमीटर प्रति घंटा। दो किलोमीटर प्रति घंटा। तो यहाँ पर ये अब हमारा क्या आ गया? अब ये हमारा चाल आ गया। अब इसके बाद हम यहाँ पर लिख दीजिए आप प्रश्नानुसार। प्रश्नानुसार। अब इसके बाद अब देखिए धारा के अनुकूल चाल के लिए, धारा के अनुकूल चाल, धारा की अनुकूल चाल के लिए सूत्र होता है यक्स प्लस वाई बटा दो, यक्स प्लस वाई बटा दो। तो देखिए यक्स जो है ये हमारा क्या है? अनुकूल चाल है। तो यानी कि यहाँ पर अनुकूल चाल कितना निकला हुआ है? दस। और ये जो y है ये प्रतिकूल चाल है। तो प्रतिकूल चाल कितना है? दो। तो यहाँ पर कितना लिखेंगे हम? दस प्लस दो, दस प्लस दो और बटा दो, ये जो दो लिखा हुआ है सूत्र से। तो यहाँ पर दस और दो को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा? बारह बटा दो। इसको इससे काट देंगे तो यहाँ पर कितना आ जाएगा? छः। तो छः किलोमीटर प्रति घंटा ये आपका आंसर हो गया। क्या है? धारा के अनुकूल जो तैरने में, तैरने की जो चाल थी वो कितना आ गया? छः किलोमीटर प्रति घंटा अनुकूल के लिए। अब इसी तरह हम निकालेंगे प्रतिकूल की चाल। अब देखिए प्रतिकूल, प्रतिकूल चाल के लिए सूत्र होता है यक्स माइनस वाई बटा दो। तो यहाँ पर यक्स कितना, देखिए यक्स कितना था? दस था, क्योंकि अभी यहाँ पर हमने क्या लिखा है? दस प्लस दो, तो यहाँ पर प्लस था, अब यहाँ पर माइनस करना है तो इसी तरह यहाँ पर लिख देंगे हम दस माइनस दो बटा दो। तो यहाँ पर दस में से दो घटाएंगे तो कितना बचेगा? आठ और बटा दो। तो इसको दो से काट दीजिए, कितना आ जाएगा? चार। तो यहाँ पर अब आप लिख दीजिए चार किलोमीटर प्रति घंटा, चार किलोमीटर प्रति घंटा। ये दोनों आपके क्या हो गए? आंसर। यहाँ पर ये दोनों आपके क्या हो गए? आंसर, एक ये और एक दूसरा ये। ये धारा की अनुकूल चाल है और ये धारा की प्रतिकूल चाल है। अब यहाँ पर हमने जो माना था धारा की स्थिर जल में तैरने की चाल कितना आ गया, यहाँ पर आ गया छः किलोमीटर प्रति घंटा। और यहाँ पर धारा की चाल कितना आ गया है, वाई बराबर आ गया है यहाँ पर हमारा, यहाँ पर देखिए ये चार किलोमीटर प्रति घंटा। तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, चार किलोमीटर प्रति घंटा। ये दोनों आपके आंसर हो गए। फिर से एक बार आपको हम समझाते हैं। यहाँ पर देखिए कुछ नहीं करना है आपको, सबसे पहले यहाँ पर मानना है जितना इसका चाल हो, जैसे उसकी चाल स्थिर जल में तैरने की चाल कितना पूछा है, उसकी स्थिर जल में तैरने की चाल और धारा की चाल। तो यहाँ पर सबसे पहले हम मान लेंगे तैरने की चाल स्थिर जल में और धारा की चाल यक्स वाई मान लेंगे। और उसके बाद ऋतु की अनुकूल चाल निकालने के लिए तो चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटा समय। तो दूरी हमारा प्रतिकूल अनुकूल चाल के लिए है 20 किलोमीटर है और जो समय दिया हुआ है दो घंटा है। तो यहाँ पर हम दूरी बटा समय कर देंगे तो यहाँ बीस बटा दो कर देंगे, इसको काट देंगे तो कितना आ जाएगा, दस किलोमीटर प्रति घंटा आ जाएगा। और इसके बाद क्या आ जाएगा, तो यही हमारा यक्स हो गया। अब ये हमारा y है, प्रतिकूल चाल y हो गया। तो इसके लिए क्या निकालेंगे, दूरी बटा समय। तो इसके लिए दूरी दिया हुआ है चार और समय दिया हुआ है दो घंटे, तो यहाँ चार बटा दो कर देंगे और इसके बाद काट देंगे। अब इसके बाद यहाँ पर कितना आ जाएगा, दो किलोमीटर प्रति घंटा आ जाएगा। अब यहाँ पर हम लिखेंगे प्रश्नानुसार। अब इसके बाद आपको लिखना है धारा के अनुकूल चाल के लिए सूत्र होता है यक्स प्लस वाई बटा दो। तो यहाँ पर यक्स कितना हुआ है, यक्स हमारा ये है अनुकूल चाल है और वाई हमारा प्रतिकूल चाल है। तो यहाँ पर अनुकूल चाल देखिए कितना है, दस है, और उसके बाद प्रतिकूल चाल जो हमारा वाई है तो y कितना है दो। तो यहाँ पर दस प्लस दो कर देंगे बटा दो कर देंगे, उसके बाद काट देंगे इसको, कितना आ जाएगा छः किलोमीटर प्रति घंटा। ये हमारा आंसर हो गया अनुकूल चाल के लिए स्थिर जल में जो पूछा था। अब इसके बाद है प्रतिकूल चाल। प्रतिकूल चाल के लिए यहाँ पर यक्स माइनस दो, तो यक्स बराबर दस है और माइनस वाई बराबर है दो, तो यहाँ पर बटा दो कर देंगे और इसको हम घटा देंगे तो कितना बचेगा आठ, आठ बटा दो, इसको काट देंगे तो कितना आ जाएगा चार किलोमीटर प्रति घंटा। ये हमारा दूसरा आंसर हो गया। ये है धारा की चाल और ये है स्थिर जल में तैरने की चाल। I hope आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आप अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो। Thank for watching and see you again in next video.